हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं आपको अभिप्रेरणा की विचारधारा के अंदर दूसरी विचारधारा है हर्ज़बर्ग की द्विघटक विचारधारा। हर्ज़बर्ग की द्विघटक विचारधारा के प्रतिपादक मनोवैज्ञानिक फ्रेडरिक हर्ज़बर्ग माने जाते हैं। उन्होंने उनके साथियों ने करीब 200 इंजीनियर्स पर शोध किया और उनके कार्य के बारे में विचार जानकर इस विचारधारा का प्रतिपादन किया। हर्ज़बर्ग के अनुसार जब कोई व्यक्ति कार्यस्थल पर अपने कार्य से असंतुष्टि प्राप्त करता है तो उस असंतुष्टि का कारण वह वातावरण है जहां वह काम करता है। इस वातावरण को जो घटक प्रभावित करते हैं उसे हर्ज़बर्ग ने स्वास्थ्य या आरोग्य घटक के नाम से संबोधित किया है। इसका मतलब ये होता है, जब कोई कर्मचारी काम करता है ना तो उसको आसपास जहाँ वो काम करता है ना, वहाँ का अगर वातावरण अच्छा नहीं होगा ना तो वो काम सही से नहीं कर पाएगा, ढंग से काम नहीं कर पाएगा, जिससे वो असंतुष्ट रहेगा। तो इसी असंतुष्टि का कारण वहाँ का वातावरण माना जाता है। इसलिए हर्ज़बर्ग ने उसे स्वास्थ्य या आरोग्य घटक के नाम से उसको संबोधित किया, जो प्रभावित करता है। ये घटक व्यक्ति को अभिप्रेरित नहीं करते हैं, यानी कि काम करने के लिए अभिप्रेरित तो नहीं करते, किंतु उसे असंतुष्ट होने से रोकते हैं। अर्थात कर्मचारियों की संतुष्टि को बनाए रखने के लिए ये घटक आवश्यक होते हैं। अभिप्रेरक घटक की आवश्यकता आरोग्य घटक के पश्चात होती है और अभिप्रेरक घटक कर्मचारियों को संतुष्टि और अभिप्रेरणा प्रदान करने का काम करते हैं और इन घटकों को में छह घटकों की पहचान की गई है। अब देखिए, सबसे पहला पॉइंट आता है स्वास्थ्य आरोग्य घटक। हर्ज़बर्ग ने स्वास्थ्य घटकों के नाम से जिन घटकों की पहचान की है उसमें ये है, पहला है संस्था की नीतियाँ, यानी संस्था की जो पॉलिसी है ना वो भी कर्मचारी को प्रभावित करती है। संस्था का प्रशासन, वहाँ का एडमिनिस्ट्रेशन कैसा है, प्रबंध कैसा है, वो भी कर्मचारियों पर प्रभाव डालता है। कार्यदशाएं, कार्यदशा का मतलब जहाँ वो काम करता है वहाँ कैसी स्थिति है। दशाएं का मतलब अच्छा वातावरण, जैसे वहाँ पर हवा पानी वगैरह है ना, रोशनी की व्यवस्था है ना, जो सारी चीज़ें कार्यदशाओं के लिए आवश्यक है वो। पर्यवेक्षण, सुपरविजन, सुपरविजन किस प्रकार से किया जाता है, है ना। पारस्परिक व्यक्ति के संबंध, आपस में उनमें कैसे संबंध है उस, उसके उसका भी प्रभाव पड़ता है। वेतन या मजदूरी जो भी है, अनुषंगी लाभ, अनुषंगी का मतलब अतिरिक्त लाभ क्या इतना मिलता है। और कार्य सुरक्षा, कार्य सुरक्षा मतलब जॉब की सुरक्षा, यानी कि जॉब में स्थायित्व। ये आठों घटक जो हैं स्वास्थ्य या आरोग्य घटक कहलाते हैं, जो असंतुष्टि को रोकते हैं। यानी कोई कर्मचारी अगर वहाँ के ये घटक जो है अगर सही होंगे, जो कर्मचारी को प्रभावित करेंगे, यानी अच्छी कार्यदशाएँ होगी, हैं, सुपरविजन भी अच्छा होगा, आपस में अच्छे संबंध होंगे, तो निश्चित ही कर्मचारी जो है वहाँ पर संतुष्ट होंगे। अगर ये नहीं होंगे ये घटक तो क्या होगा, वहाँ के कर्मचारी क्या होंगे, असंतुष्ट होंगे। जब कर्मचारी असंतुष्ट होते हैं तो इससे कार्य पर प्रभाव पड़ता है, यानी असंतुष्ट कर्मचारी सही ढंग से कार्य नहीं कर पाता है। इसलिए हर्ज़बर्ग ने इसको आरोग्य घटक का नाम दिया है, जो कर्मचारी को संतुष्टि को बनाए रखने के लिए आवश्यक होते हैं, ठीक है ना। लेकिन ये घटक जो है अभिप्रेरणा का काम नहीं करते, अभिप्रेरित नहीं करते हैं, केवल असंतुष्टि को रोकने का कार्य करते हैं। दूसरा घटक आता है अभिप्रेरक घटक। ये घटक कार्य से संबंधित घटक होते हैं, इन्हें संतुष्टि प्रदान करने वाले घटक भी कहा जाता है। हर्ज़बर्ग ने उनके साथियों द्वारा प्राप्त निष्कर्षों के आधार पर अभिप्रेरक घटक में निम्नलिखित को शामिल किया है। सबसे पहले उपलब्धियाँ, अचीवमेंट है ना, मान्यता एवं सम्मान संस्था में जो कर्मचारियों को होता है, विकास, उनका विकास है ना, आगे बढ़ने के अवसर, उत्तरदायित्व, व्यक्तिगत उन्नति, कार्य की प्रकृति, ये छह पॉइंट बताए हैं जो अभिप्रेरक घटक कहलाते हैं। हर्ज़बर्ग की विचारधारा के अनुसार आरोग्य घटकों का संस्थान में सबसे अधिक ज़्यादा प्रभाव होता है, ठीक है ना। उसे संगठन में अच्छा वातावरण का निर्माण किया सकता है और व्यक्ति की योग्यता को प्रभावित भी किया सकता है। और ये घटक क्या होते हैं, कर्मचारियों की कार्य क्षमता को बनाए रखते हैं, इसलिए इसे अनुरक्षण घटक भी कहा जाता है। हर्ज़बर्ग ने बताया कि अभिप्रेरक तत्वों से ही व्यक्ति को अभिप्रेरित किया जा सकता है, स्वास्थ्य तत्वों से नहीं, यानी कि आरोग्य घटक से व्यक्ति को अभिप्रेरित नहीं किया जाता है। अगर किसी कर्मचारी को अभिप्रेरित करना है तो उसके लिए अभिप्रेरक घटक आवश्यक होता है। ये ये थी हर्ज़बर्ग की द्विघटक विचारधारा। द्विघटक विचारधारा समझ में आई होगी, यानी जिसमें आरोग्य घटक और अभिप्रेरक घटक। अब आरोग्य घटक असंतुष्टि को रोकते हैं, अभिप्रेरक घटक कर्मचारियों को अभिप्रेरित करते हैं। नेक्स्ट विचारधारा है मैकग्रेगर की एक्स एम वाई विचारधारा। अभिप्रेरणा की एक्स एम वाई विचारधारा का प्रतिपादन लेखक मनोवैज्ञानिक डगलस मैकग्रेगर ने अपनी पुस्तक ह्यूमन साइड ऑफ एंटरप्राइजेस में किया है। मैकग्रेगर ने इस विचारधारा में मानव अभिवृत्ति एवं व्यवहार में संबंध में दो परस्पर विरोधी विचारधाराएं प्रस्तुत की हैं। उनके अनुसार कार्यशील व्यक्तियों की कार्य के प्रति उनकी धारणा के आधार पर एक्स और वाई समूह के रूप में उनका वर्गीकरण किया गया है। इनमें ऋणात्मक मान्यता वाली विचारधारा को तो एक्स नाम दिया है और सकारात्मक मान्यता वाली विचारधारा को वाई नाम दिया है, ठीक है। अब देखिए क्या बताया इसमें। सबसे पहले है एक्स विचारधारा।
एक्स विचारधारा कर्मचारियों के प्रति नकारात्मक एवं निराशाजनक दृष्टिकोण प्रस्तुत करती है। ये विचारधारा परंपरागत अवधारणा पर आधारित होने के कारण मनुष्य मनुष्य की नियंत्रित रखने पर बल देती है। इस विचारधारा की मान्यताएँ जो है कर्मचारी समूह के संबंध में क्या होती है, उसके पॉइंट बताए हैं। पहला है, एक औसत कर्मचारी स्वभावतः आलसी होता है, वे कम से कम काम करना चाहता है, अर्थात ये कार्य को बोझ समझते हैं और उनसे बचना चाहते हैं। समझ में आया ये? देखिए इसमें क्या बताया है, कर्मचारी जनरली क्या होता है, आलसी होता है। वो क्या है, काम से जी चुराता है, कम से कम काम करना चाहता है, है ना, क्योंकि उसको पता है काम कम करो ज़्यादा करो, है ना, उसको तो क्या मिलने वाली है, सैलरी मिलने वाली है, है ना। तो इस प्रकार से काम को बोझ भी समझते हैं। ये लोग उत्तरदायित्व से दूर रहना पसंद करते हैं, यानी दायित्व कम समझ से दूर रहने का इनकी आदत होती है। ये परिवर्तनों का विरोध करते हैं और परंपरागत विधियों से ही काम करना पसंद करते हैं। यानी कोई संस्था में परिवर्तन किया जाता है ना, परिवर्तन कोई भी चेंज कर दे टेक्नोलॉजी में या किसी भी कार्य में चेंज कर दिया जाता है तो ये विरोध करते हैं। ये क्या चाहते हैं कि जैसे हम करते आ रहे हैं काम वैसे ही करेंगे, यानी परंपरागत तरीके से। ये सामान्यतः महत्वाकांक्षी नहीं होते और इनमें सृजनशीलता का भी अभाव होता है, है ना, कुछ नया करने का, है ना, उसका भी अभाव होता है। कर्मचारी आत्मकेंद्रित या स्वार्थी होता है और संस्था में इनका लगाव जो है बहुत कम होता है। इनसे कार्य करवाने के लिए दंड, भय, प्रताड़ना का सहारा लिया जाता है, यानी दंडित भी किया जाता है, इनको डर भी दिखाया जाता है, है ना, काम करवाने के लिए। ये कर्मचारी आर्थिक वित्तीय लाभों के लिए कार्य करते हैं, यानी पैसा कमाने के लिए ही काम करते हैं, यानी स्वार्थ भावना इनमें ज़्यादा होती है। ये थी एक्स विचारधारा, यानी इस विचारधारा को मान, इस विचारधारा का मतलब ये होता है ऋणात्मक, यानी कि नकारात्मक विचारधारा है कि एक कर्मचारी में कौन कौन सी चीज़ें ये नकारात्मक पाई जाती हैं। दूसरी विचारधारा है वाई विचारधारा। वाई विचारधारा एक्स विचारधारा के बिल्कुल विपरीत है। ये मानवीय संसाधनों के प्रति सकारात्मक रवैया प्रस्तुत करते हैं। ये कार्य वातावरण में सकारात्मक उत्तरदायित्व भूमिकाओं को प्रमुख आधार मानती है। इस विचारधारा में कर्मचारियों के संबंध में क्या मान्यता हैं वो देखिए। सबसे पहला पॉइंट है, कर्मचारी कार्य को स्वाभाविक व सहज क्रिया मानते हैं, यानी यहाँ जो काम, यहाँ सब पॉजिटिव चीज़ें आएगी, देखिए उसमें सारी नेगेटिव थी, इसमें सब पॉजिटिव आएगी। इसमें क्या माना जाता है, कर्मचारी कार्य को क्या मानते हैं, स्वाभाविक, सहज ही इजीली स्वीकार करते हैं। ये नवीन विधियों और परिवर्तनों का स्वागत करते हैं, नई नई विधियाँ, नई नई टेक्नोलॉजी या संस्था में कोई परिवर्तन होते हैं उसका स्वागत करते हैं, उनको अपनाने का प्रयास भी करते हैं। ये महत्वाकांक्षी भी होते हैं और अपने दायित्व को भी, उत्तरदायित्व को भी स्वीकार करते हैं। ये कर्मचारी कल्पनाशील एवं सृजनशील होते हैं और ये स्वप्रेरित और स्वनियंत्रित भी होते हैं। ये अपने आप मतलब खुद ही प्रेरित होते हैं और नियंत्रित अपने ऊपर कंट्रोल भी रखते हैं। ये कर्मचारी अपनी क्षमता में योग्यता अधिकतम सदुपयोग भी करना चाहते हैं और जितनी उनमें क्षमता है काम करने की उसका उपयोग भी करते हैं। ये केवल आधारभूत आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए काम नहीं करते, अपितु स्वाभिमान और आत्मविश्वास के लिए भी ये कार्य करते हैं, ठीक है ना। तो ये ये विचारधारा बिल्कुल एक्स की अपोजिट है, यानी कि ये सकारात्मक विचारधारा इस मतलब ये कहते हैं कि इस विचारधारा में मैकग्रेगर ने क्या कहा है कि सब पॉजिटिव देखते हैं कर्मचारियों के अंदर और एक्स विचारधारा में नेगेटिव ज़्यादा सोच रहती है है ना। तो इस प्रकार से ये मैकग्रेगर की जो विचारधारा है एक्स और वाई विचारधारा, ठीक है, समझ में आया होगा। ओके, नेक्स्ट टॉपिक विलियम ओची की जेड विचारधारा है नेक्स्ट वीडियो में। Okay, take care, bye.